Hello students, welcome back to my channel. आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो आपकी प्लस वन क्लास की जो Hornbill book में है, एक बहुत प्यारी सी एक छोटी सी पोएम है जिसका नाम है चाइल्डहुड। ठीक है, और जो ये पोएम है, this poem is written by Marcus Netton who is Australian poet. ठीक है, एंड ऑल्सो राइटर ऑल्सो। ठीक है, तो जो Childhood Poem है इसमें जो मार्कस नेटन है वो अपने मतलब बचपन के बारे में, जैसे नाम से ही हमें पता चल रहा है कि चाइल्डहुड है तो बचपन के बारे में ही अपनी मेमोरीज को याद कर रहा है। और ये थोड़ा नॉस्टैल्जिक टाइप है कि जब नॉस्टैल्जिक मतलब क्या होता है, जब हम अपनी पुरानी यादों में खो जाते हैं। ठीक है, अक्सर ऐसा होता है ना कि जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है तो हमें जो अपने पुराने दिन हैं वो अच्छे लगते हैं। स्पेशली मतलब मुझे तो खासकर कि जैसे जैसे मैं बड़ी होती जा रही हूँ तो मुझे लगता है कि जब पहले थी वही ज़्यादा टाइम अच्छा था। तो मतलब ये एक्चुअली मेरे साथ नहीं, आ, मतलब हम सब के साथ शायद ऐसा होता होगा। ठीक है, तो जैसे Childhood Poem में जो पोइट है वो ये सब कहता है कि जैसे, जैसे पोएम शुरू होती है, अपनी लाइन से भी देखो, when did my childhood go, was it the day I cease to be eleven. Poet क्या कहते हैं कि मतलब मेरा चाइल्डहुड कब चला गया, वे मतलब, मतलब कब चला गया उसका जो बचपन है। वॉज इट द डे, मतलब कि क्या वो दिन था जब वो आई सीज टू बी इलेवन, कि जब वो इलेवन ईयर्स का हो गया था। Was it the time I realise the hell and heaven, क्या वो टाइम था जब उसने ये रियलाइज़ किया कि जो हेल और जो हेवन है could not be found in geography. कि ज्योग्राफी में जब हम सर्च करते हैं, जैसे ज्योग्राफी में क्या होता है पूरे वर्ल्ड का पता लगता है ना कि कहाँ पे क्या चीज़ लोकेट की गई है, तो उसमें जब उसको क्या वो टाइम था जब उसने ये रियलाइज़ किया कि हेल और हेवन नाम की ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है इस अर्थ पर। And therefore could not be was that day, और क्या मतलब कि क्या वो ऐसा कभी वो दिन नहीं था। ठीक है, एंड uh, मतलब कि जब उसका जो वो कौन सा दिन था जब उसका जो बचपन है वो चला गया था, जिसको वो समझ नहीं पा रहा है। ठीक है, सेकेंड स्टेंजा में क्या कहता है वो, when did my childhood go, again वो सेम लाइन बोलता है कि मेरा बचपन कहाँ चला गया है। Was it the time I realise that adult were not all they seem to be, they talked of love and preached of love but did not act so lovingly, was that day. अब पोइट क्या कहते हैं कि मेरा बचपन कहाँ चला गया, क्या वो उस टाइम में चला गया जब उसको ये रियलाइज़ हुआ कि जो एडल्ट्स होते हैं वो जैसे दिखाई देते हैं वो रियलिटी में नहीं होते हैं। मतलब क्या होता है कि जैसे वो एडल्ट होते हैं वो बच्चों को तो ये बोलते हैं कि प्यार से बात करनी चाहिए, इस तरीके से एक्ट करना है, लेकिन जब वो आपस में किस तरीके से बिहेव करते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। वो कहते हैं कि जब मुझे इस चीज़ की समझ में आई, क्या उस टाइम में जो मेरा बचपन है वो चला गया। थर्ड स्टेंजा में क्या होता है, when did my childhood go, again the poet is saying the same thing कि मेरा बचपन कहाँ चला गया है। Was it when I found my mind was really mine, To use whichever way I chose, producing thoughts that were not those of other people but my own and mine alone, was that the day. कि क्या जब उसको ये समझ में आया कि जो उसका माइंड है, जो मतलब उसके माइंड में उसके थॉट खुद के हैं, ठीक है, और जब उसने डिसाइड किया कि जो भी वो सोचेगा वो दूसरे लोगों के अकॉर्डिंग नहीं सोचेगा, वो अपने अकॉर्डिंग सोचेगा, ठीक है, तो क्या उस दिन वो बड़ा हुआ, ठीक है। तो वो कहता है कि ठीक है, तो क्या उस टाइम जो उसका बचपन है उसे छूट चला गया है। तो थ्री थर्ड पैसेज में वो अलग-अलग रीज़न देकर हमें बता रहा है जो पोइट है कि जब, अ, मतलब फर्स्ट में क्या हो गया कि जैसे उसको हेवन या हेल का पता लगा कि ज्योग्राफी में नहीं है, तो it means जो वो पोइट है वो अपनी रैशनलिज्म दिखा रहा है कि रैशनलाइज कर रहा है वो, कि उसको पता चल गया है रियलिटी का, ठीक है। सेकेंड पैराग्राफ में सोचते हैं कि जो एडल्ट है कि भी जो मतलब कि जो हाइपोक्रिटिकल हो जाते हैं और जो दिखाते कुछ और तो रियलिटी में कुछ और थे, तब क्या वो बड़ा हुआ। थर्ड स्टैंजा में हमें क्या पता चला कि जब जो पोइट है जब उसको इंडिविजुअलिटी आ जाती है, इंडिविजुअलिटी का मतलब क्या होता है कि जब पोइट को अपने बारे में पता लग जाता है, जब उसके खुद के थॉट हो जाते हैं, जब वो खुद के अकॉर्डिंग सोचना शुरू करता है, ठीक है। And last but not least, last stanza में क्या है कि when did my childhood go, कि जो सॉरी when से जो क्वेश्चन है उसका कन्वर्ट कहाँ हो जाता है, वेयर में। वेयर did my childhood go, कि जो उसका जो बचपन है वो कहाँ चला गया। पहले तब तक का क्वेश्चन था कि कब चला गया, और अब क्वेश्चन क्या होता है उसका कि उसका जो बचपन है वो कहाँ चला गया। It went to some forgotten place that is hidden in infant face, that is all I know. अब वो कहता है कि जो उसका जो बचपन है वो एक ऐसे प्लेस पर चला गया है जिसको उसको याद नहीं आ रहा है, वो भूल गया है कि वो कहाँ पर गया है, या फिर जो उसका बचपन है वो कहते हैं इन्फेंट, इन्फेंट कहते हैं जो न्यू बॉर्न बेबी होता है, कि जो नया बच्चा होता है उसमें उसका जो बचपन है वो छिप गया है। मतलब कि जब भी वो एक छोटे बच्चे को देखता है तो उसमें उसको उसका बचपन नज़र आता है, ठीक है। That's all I know. और वो पोइट क्या कहता है कि बस ये चीज़ है जो उसे पता है कि जो उसका जो बचपन है, जब वो ढूंढ रहा था कि उसका बचपन कहाँ चला गया है तो और कब चला गया है तो कहाँ चला गया है, उसका आंसर उसको क्या ढूंढ मिलता है कि उसका बचपन एक छोटे बच्चे के फेस में चला गया है। क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा इनोसेंट होते हैं, बिल्कुल ही प्योर हार्टेड होते हैं, ठीक है, उनको बिल्कुल भी हाइपोक्रेसी का नहीं पता होता। तो वो जो बड़े लोगों की जो मतलब कि वो दिखाते हैं कि वो होते कुछ हो रहे हैं, दिखाते कुछ हो रहे हैं, तो वो उस चीज़ से बहुत परेशान हो गए। तो वो कहते हैं कि जो मेरा बचपन है वो एक छोटे बच्चे की मासूमियत में ही दिखाई देगा, ठीक है। तो this was about the poem, ठीक है। तो कि और ये मतलब रियलिटी भी है कि जब हम किसी भी बच्चे को देखते हैं तो हमें उसको देखकर अपना बचपन याद आ जाता है, ठीक है। वैसे तो हमें अपनी लाइफ में इतने बिजी हो जाते हैं बड़े होने के बाद कि हमें याद नहीं आता कि हम बचपन में कैसे थे, लेकिन जब भी हम किसी छोटे बच्चे को देखते हैं तो हमें भी लगता है कि हाँ हम भी ऐसा किया करते थे, है ना। क्योंकि जो बच्चे होते हैं तो बच्चे तो भाई इनोसेंट होते हैं, ठीक है, they are the gift of God.
और जो हमारा जो इस जो फर्स्ट स्टैंजा है इसमें हमें पता चल गया कि मैंने अभी बताया भी था अभी आपको जस्ट कि रैशनलिज्म है। और रिफ्रेन, रिफ्रेन एक पोएटिक डिवाइस होती है जब आपका सेंटेंसेस बार बार रिपीटेड हो रहा है, जैसे बार बार थ्री टाइम्स रिपीट होगा ना कि when did my childhood go, when did my childhood go, तो इसमें क्या आपका रिफ्रेन है, ठीक है। और जब आपका वर्ड्स रिपीट होते हैं, वर्ड्स लाइक दिस है, जैसे was that day, was that day, है ना, ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो रिपीटेड ऑफ द वर्ड हो तो क्या होता है, एनाफोरा होता है, ठीक है, एनाफोरा पोएटिक डिवाइसेस होती है। और थर्ड स्टेंजा में हमारी इंडिविजुअलिटी का बताया गया है, ठीक है। और फिर उसके बाद हमारा रिफ्रेन मैंने आपको बता दिया, एनाफोरा बता दिया, इंडिविजुअलिटी बता दिया, और आपको रैशनलिज्म का बता दिया जो पोएम है, ठीक है। और जो आपके जो डबल आपको पता ही है कि एलिट्रेशन है, तो जब डबल रिपीटेशन होती है जो आपकी वर्ड, इसमें एलिट्रेशन भी आपका, हाँ। और एक पोएटिक डिवाइस रह गया, एंटीथीसिस रह गई है। एंटीथीसिस का मतलब क्या है, when two opposite words are together, ठीक है। तो हेल और हेवन दोनों अपोजिट वर्ड है, तो यहाँ पे हमारा क्या है, एनाफोरा पोएटिक डिवाइसेस है, राइट। और uh, इसके बाद हमारा जो, जो हमारी राइमिंग स्कीम है इस पॉइंट में वो क्या है कि जैसे गो है, फर्स्ट लाइन के एंड में देखिए गो है, ठीक है, तो ए दे देते हैं। सेकंड में इलेवन है तो अलग है तो बी हो गया, ठीक है। फिर इलेवन और थर्ड में हेवन तो सेम है तो बी दे देते हैं इसको नाम। फिर नेक्स्ट क्या है, ज्योग्राफी डिफरेंट हो गया तो सी दे देते हैं। फिर ज्योग्राफी और बी, ज्योग्राफी और बी में सेम सिमिलरिटी आ रही है तो सी सी, और लास्ट हमारा क्या हो जाएगा डी। तो हमारी राइमिंग क्या बनी, A B B C C D. और जो लास्ट वाले स्टेंजा में हमारी राइमिंग स्कीम गो के लिए हम ए यूज़ कर लेते हैं, प्लेस अलग है तो बी कर लेते हैं, फेस है सेम है तो बी, और नेक्स्ट हमारा नो क्या होगा सी। तो ए बी बी सी हमारे लास्ट स्टेंजा में हमारी राइमिंग स्कीम हो गई है, ठीक है। और आई थिंक इसमें मैंने सब कुछ आपको बता दिया है, मेरे हिसाब से तो कुछ नहीं रहा आपका इस पोएम में। तो जो इस पोएम का जो मैसेज आपका क्या होगा कि जो पोइट है वो मतलब कि रिग्रेट कर रहे हैं कि where his childhood has gone, और he talks about the innocence of the child, ठीक है। ओके, होपफुली आपको ये पोएम अच्छी लगी है। अगर आपको पोएम अच्छी लगी है या आपको चैनल में मेरा पढ़ा हुआ अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करें, जो भी आपके रिलेटिव्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, उन्हें बताएं about this channel. Okay, bye bye, meet you in next video.